सब्सक्राइब कीचे मेरे चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को लेटेस्ट टिकनालोगी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तो फ्रेंज चलिए यहाँ पर मैं आपको इस वीडियो में इस ओपो एपनाइन प्रो की अन्बॉक्सिंग दे दूंगा और एक छोटा सा रिव्यू भी दे दूंगा तो इसे खोलने से पहले मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूं जो मुझे इस बॉक्स के साथ प्री मिला इसमें है एक और बॉक्स इसमें है एक सेलफिस टेक और बॉक्स अपको दिखाता हूं तो आप इसे देख सकते हैं इसे मैंने पर्चेस किया है 23,990 में यह 6.3 इंचेस की पून है आप इसका बॉक्स देख सकते हैं इसमें 25 मेगा पिक्सल फ्रंट कैमरा है आण 16 चेंटिमीटर यह 16 का Full HD स्क्रीन है dual real camera है 3500 us-匹 बैटरी है इसरी पर में इस बॉक्स को open कर लेते हिएं चल्य ओन की देखते हैं OPPO F9 Pro के लिए और यहां पर हमें कुछ paperbox मिल जाते हैं जो की है एक information guide और एक है हमारा quick guide तो चलिए मैं इसे side में रख लेते हैं side में रखने बाद मैं आपको दिखा देता हूं यह transparent cover है phone के लिए और यहां पर हमें मिल जाता है एक więc हमें से mmine drives का देता है जो हमारा main unit हैopo का phone तो चलिए इसे हम यहांसे निकाल के रिख लेते हैं sort में मैं आपको दिखाता हूं simran तो इसके अंदर हमें मिल जाते है कुछ जूह हम इर फोन धर लर दिखा देता हूं हम इर फोन मिल जाता हूं यहां साथ ही हमें charger भी मिल जाता है और यह charger काफी high watt का है यह अब देख लिए इसका charger जो है बहुती high watt का है fast charging support phone है तो यह हमारा यहां पर charger मिल जाता है इसके साथ हमें USB cable मिल जाती है जिसका आप USB cable देख सकते हैं काफी अच्छी quality का है and USB cable और यहां हमें एक earphone मिल जाती है Apple की design की तो अब देख सकते हैं यह earphone चलिए हम इसे side रखते और अपने phone की तरफ जाते हैं तो दोस्ता अब देख सकते हैं यह हमारा जो main unit phone है इसका fingerprint sensor काफी अच्छा है मैं आपको लिखाता हूँ जैसे मैं यहां touch करूंगा इसका phone open हो जाता है यहां में password की भी option मिल जाती है जिसमें हम कोई भी अपने pin या password या फिर fingerprint और यह pattern यूज़ कर सकते हैं यह phone की नीचे हमें मिल जाते हैं यहां पर sound bar यहां देख सकते हैं sound की दी हुई है यहां पर हमारा charging slot यह earphone slot और उपर के side हमारा कुछ नहीं है यहां पर हमें एक मिल जाता है power button और इस side में हमें मिलता है sound low and sound up button पीछे की design अब देख सकते हैं यहां में मिलता है dual rear camera और एक flash light जो कि यह एक camera 16 megapixel और एक 2 megapixel यहां में मिल जाता है fingerprint sensor और यहां में ओपो का चोटा सा logo मिल जाता है इसे के बाद मैं आपको phone दिखाता हूँ यहां में कुछ pre install apps मिल जाते हैं और कुछ मैंने भी install की है इसे मैंने कली purchase किया है तो मैंने इसे एक दिन यूज़ किया है मैं आपको बता देता हूँ मुझे क्या क्या अच्छा लगा तो चलिए मैं इसके settings में जाके आपको about phone दिखा देता हूँ तो आप देख सकते हैं model नमबर है इसका आपको clearly दिखा देता हूँ इसका model है cbh1823 दोस्तों इसका color वर्जन है v5.2 android वर्जन आप देख सकते हैं जिसमें हमें मिल जाती है रैम 6GB की और इंटर्नल स्टोरेज है जो कि यह 64GB बट हमें यहां only 50GB ही मिलती है 14GB नहीं मिलती है टोटल 64GB में से यहां आप देख सकते हैं जो हमारी phone की प्रोसेसर है वो भी का पी अच्छी है और मैं आपको setting के बाद दिखाता हूँ यहां में एक setting जो हमारी password की है fingerprint face and passcode यहां आप अपने face unlock लगा सकते हैं यहां fingerprint भी लगा सकते एक privacy password का option मिलता है privacy password में हम अपने सारी apps को lock कर सकते हैं और यहां में lock screen password का option मिल जाता है इसके बाद मैं आपको दिखा दोस्तों सबसे अच्छी बात phone की यह बात है कि इसका जो notch है यह बहुत ही अच्छा है मैं आपको YouTube open करके दिखा देता हूं यहां पर मैंने same install करके रखा हुआ है तो YouTube में अगर हम कोई भी वीडियो यहां पर देखते हैं तो जो भी हमारी वीडियो रहती है जैसे मैं एक song लगा देता हूं यहां हम वीडियो को अपने full screen में देख सकते हैं मैं आपको दिखाता हूं यहां पर मैं अपने फोन की जो है volume कम कर देता हूं ताकि मैं आपको जो volume सुनाई दे सके हैं मैंने volume कम कर दिया और देख सकते हैं जो मैं song play करूंगा यहां पर यह फिल्हाल तो full screen में नहीं है बट हम इस वीडियो को zoom कर सकते हैं अब देख सकते हैं zoom to film यहां हम अपने जो song है वो fully full screen में देख सकते हैं तो यह gaming के लिए भी एक बहुत अच्छी phone है जिसमें हम full screen में game देख सकते हैं खेल सकते हैं और यहां जो हमारी video है फुल स्क्रीन में हम इसे small size भी कर सकते हैं और large भी कर सकते हैं जो हमारी एक बहुत ही अच्छी function मिल जाती है यहां ओपो में zoom करने की इसके बाद मैं यहां आपको कुछ pre installed apps दिखा देता हूं जहां पर हमें tools में मिल जाते हैं एक जो हमारा clone phone है यहां आप में नहीं रहता है जिससे हम clone बना सकते हैं then यह सारी apps तो रहती है then हमें Google Duo में मिल जाता है pre installed जो कि हमारी Redmi phone में रहती है यह हमारे कुछ pre installed apps है यहां में camera quality भी काफी अच्छी मिलती है मैं आपको photos दिखा देता हूं and यहां में photos music file manager phone manager smart screen theme store tips videos music party game space roaming इतना हमें pre installed मिला था बाकी मैंने install किया है तो आप इस phone का figure देख सकते हैं सामने से हो और पीछे से भी कुछ इस तरह का phone काफी slight है पकड़ने में और यहां देख सकते हैं कि यह phone भी काफी पतला है उपर से भी friends मैंने इस phone का review आपको दे दी हैं आप इसका notch देख सकते हैं कुछ कुछ ट्रैंगुलर शेप का बठी पूरा ट्रैंगुलर शेप नहीं है और मैं आपको एक पर इसकी sound quality भी दिखा देता हूं कोड़ी सांग प्ले करके जिसे आपको इसकी sound quality पता चल लेकि कितने अच्छी है तो मैं आपको यहां ही एक song भी लिखा देता हूं तो दोस्तों देखा अपने सांग क्वालिटी भी कितना अच्छा और वीडियो क्वालिटी भी जो आपको फुल स्क्रीन में देखने को मिल जाता है दोस्तों इसकी बैटरी बैकप भी काफी अच्छी है आप तो जानते ही यह तू मिनिट चार्ज और फाइफ मिनिट चार्ज और टू आल स्टॉक का फून है तो मैंने आपके इसको शॉर्ट रिव्यू और अन्बॉक्सिंग वीडियो दे दिया अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और अगर दोस्तों आप भी यह फ